क्या इंडिया इस बार फिर से ऑस्कर जीतेगा? क्या करना होगा हमें और क्या गलती कर रहे हैं हम और क्या हम काफी लेट है इस गेम में? चलिए जानते हैं। तो हम सबको पता है कि इस साल के oscars के लिए इंडिया ने Malayalam blockbuster film two thousand eighteen Everyone is a Hero को सिलेक्ट किया है और एक डॉक्यूमेंट्री अगेंस्ट the Tide. और last year R R R and the Elephant Whisperers के ऑस्कर जीतने के बाद इस फिल्म से एक्सपेक्टेशंस बढ़ गए हैं, लेकिन क्यों कोई टू थाउजेंड एटीन के बारे में बात नहीं कर रहा है फॉरेन में, मोस्टली यू एस ए में। और oscars के शॉर्ट लिस्ट और नॉमिनेशंस को सिर्फ कुछ ही दिन रह गए हैं और किसी को भी टू थाउजेंड एटीन मूवी के बारे में पता ही नहीं है। सबसे पहले oscars में नॉमिनेशन पाने के लिए oscars के वोटिंग मेंबर्स को ये फिल्म के बारे में पता होना चाहिए और वो लोग इस फिल्म को देखने भी चाहिए। लेकिन बाकी इंटरनेशनल फिल्म्स की तरह ये फिल्म के बारे में किसी को पता ही नहीं है। बाकी इंटरनेशनल फिल्म्स ने कई सारे फिल्म फेस्टिवल्स में जाके और कई सारे अवार्ड्स जीते हैं और बहुत सारे लोगों ने वो फिल्में देखी है और उनके बारे में बात भी की है। इससे क्या होता है कि आपकी फिल्म की चर्चा होती है और वर्ड ऑफ माउथ स्प्रेड होता है कि इस कंट्री से एक बेहतरीन फिल्म आई है जो कि आपको देखनी भी चाहिए। और ये बस आपको हेल्प करता है कि कई सारे फिल्म क्रिटिक्स जो फिल्म को रिव्यू करते हैं वो आपकी फिल्म को देखते हैं और आपकी फिल्म की फ्री में मार्केटिंग हो जाती है और वो कई सारे अवार्ड्स के लिए भी नॉमिनेट होती है ऑस्कर से पहले। लेकिन टू थाउजेंड एटीन मूवी के केस में किसी भी फिल्म फेस्टिवल का पार्ट नहीं थी तो ऑटोमेटिकली वो कॉम्पिटिशन में पीछे रह जाती है। लेकिन आर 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 भी किसी भी फिल्म फेस्टिवल का पार्ट नहीं थी, फिर भी उसने इतना बस क्रिएट किया एक ओ टी टी प्लेटफॉर्म से और वो है नेटफ्लिक्स। देखिए यू एस ए में टॉप फोर स्ट्रीमिंग सर्विसेज है Netflix, Disney plus, Amazon Prime and H B O. इससे क्या होता है कि लोगों को इजीली आपकी फिल्म मिल जाती है और वो आसानी से आपकी फिल्म देख सकते हैं। लेकिन टू थाउजेंड एटीन मूवी के केस में वो सोनी लिव पे स्ट्रीम कर रही है जो कि यू एस ए में डायरेक्टली अवेलेबल है ही नहीं। जी हाँ, सही सुना आपने, यू एस ए में सोनी लिव को एक्सेस करने के लिए आपको स्लिंग टीवी एप्लीकेशन चाहिए होगा और उससे आप सोनी लिव को एक्सेस कर सकते हैं। अब आप सोच के देखो यू एस ए में कितने लोगों को पता होगा स्लिंग टीवी के बारे में और mostly ninety nine percent of critics and voting members को स्लिंग टीवी के बारे में पता ही नहीं होगा कि इंडिया की ऑफिशियल एंट्री वाली फिल्म इस पे आती है। और मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि टू थाउजेंड एटीन मूवी की टीम ने सोनी लिव और नेटफ्लिक्स के साथ क्यों डील नहीं की है कि आप सिर्फ ऑस्कर सीजन तक टू थाउजेंड एटीन मूवी के को स्ट्रीमिंग पार्टनर्स बन जाओ कि टू थाउजेंड एटीन मूवी नेटफ्लिक्स पे भी और सोनी लिव पे भी दिखे, जिससे कि वहां के लोगों को इस फिल्म को देखने में आसानी होगी और वो बस क्रिएट हो पाएगा इस फिल्म के लिए। देखिए oscars के वोटिंग मेंबर्स के लिए उतना टाइम नहीं होता है कि वो हर एक फिल्म देखे जो कि सिलेक्ट हुई है। मोस्टली वो लोग वही फिल्में देखते हैं जिनके बारे में उन्होंने कहीं से सुना हो और काफी पॉपुलर हो या फिर वो इजीली अवेलेबल हो देखने के लिए। और ये दोनों चीजें टू थाउजेंड एटीन मूवी के पास बिल्कुल भी नहीं है, ना ही कोई बात कर रहा है और ये इजीली अवेलेबल ही नहीं है यू एस ए और यू के के लोगों के लिए। और हमारे पास टाइम भी नहीं है क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को oscars की शॉर्टलिस्ट आने वाली है और फिर जनवरी तेईस को नॉमिनेशंस अनाउंस हो जाएंगे। और दो हज़ार अठारह मूवी ने अब तक अपना ऑस्कर की मार्केटिंग शुरू भी नहीं की है। बाकी इंटरनेशनल फिल्म्स ने हर दिन पिछले कुछ महीनों से oscars की मार्केटिंग कर रहे हैं और कई सारे क्रिटिक्स अवार्ड्स के लिए भी नॉमिनेट हो चुकी है। अब तक दो हज़ार अठारह मूवी को एक भी नॉमिनेशन नहीं मिला है। और कुछ लोग ये भी बोल सकते हैं कि ऑस्कर के वोटिंग मेंबर्स के लिए प्राइवेट स्क्रीनिंग्स भी होती है, लेकिन अगर आपके पास वो पहले से ही वर्ड ऑफ माउथ प्रेजेंट होगा और इजीली अवेलेबल होगी आपकी फिल्म, तो आपको कॉम्पिटिशन में आगे रहने का एडवांटेज होता है। दो हज़ार अठारह मूवी को लेकर कई सारे स्टोरीज है कि ये फिल्म कैसे बनी, क्या डिफिकल्टीज आए, इतने कम बजट में इसको कैसे बनाया, प्रैक्टिकल और वी एफ एक्स को लेकर क्या आइडियाज निकले, इसकी जो स्टार कास्ट है वो रियल लाइफ फ्लड्स के टाइम पे कैसे आम आदमी को हेल्प कर रहे थे, कितना कुछ है इस फिल्म के बारे में बोलने के लिए जो कि बाकी किसी इंटरनेशनल फिल्म के पास है ही नहीं बोलने के लिए। इसका क्यों कोई एडवांटेज नहीं ले रहा है। और दो हज़ार अठारह मूवी की टीम को अपनी फिल्म्स को और क्रिटिक्स और उन लोगों को दिखाना चाहिए जो oscars के बारे में बात करते हैं। इंडिया में सबसे बेस्ट फिल्म्स बनाने के लिए ये मलयालम फिल्म इंडस्ट्री जानी जाती है। दुनिया को इसके बारे में पता होना चाहिए कि इंडिया में सिर्फ over the top scenes, dancing and singing नहीं होता है, इंडिया में वो डीप स्टोरी टेलिंग भी होती है। दुनिया को मलयालम फिल्म इंडस्ट्री के बारे में बताने का ये परफेक्ट चांस है। पहले से ही हमारी इंडिया की ऑस्कर सिलेक्टिंग कमेटी कुछ काम की नहीं है, रेयरली कभी कभी वो राइट डिसीजंस लेते हैं, लेकिन निन्यानवे परसेंट ऑफ the times उनका दिमाग घूम जाता है। लेकिन इस साल एक अच्छा डिसीजन लिया है एक अच्छी फिल्म को सिलेक्ट करके, लेकिन वो एडवांटेज नहीं ले रहे हैं। दो हज़ार अठारह मूवी की टीम को एस एस राजामौली के साथ मीटिंग्स करने चाहिए कि उन्होंने कैसे किया, टिप्स लो उनसे। और इंडिया की two time Oscar winning producer Guneet Monga को तो उनको एक्सक्लूसिव एडवाइजर रखना चाहिए कि आप हमको स्ट्रेटेजी बनाने में मदद करें। क्या दो हज़ार अठारह मूवी शॉर्टलिस्ट का इंतजार कर रही है कि अगर उसमें नाम आया तो ही वो मार्केटिंग शुरू करेंगे, क्योंकि नॉमिनेशंस की वोटिंग ग्यारह से सोलह जनवरी को है, तो इनको सिर्फ बीस दिन में अपनी फिल्म की हाइप बनानी होगी वोटर्स के बीच में कि वो आपको नॉमिनेट करे। I hope दो हज़ार अठारह मूवी की टीम ने कुछ तो सोच समझ के डिसीजन लिया होगा कि वो कैसे मार्केटिंग करने वाले हैं अपनी फिल्म के लिए, और इंडिया का फुल सपोर्ट है दो हज़ार अठारह मूवी को। शॉर्टलिस्ट में ये आराम से आ जाएगी क्योंकि उसमें पंद्रह फिल्म्स होती है। और इसके कॉम्पिटिशन में कौन है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे बिगेस्ट कॉम्पिटिशन है यू के की film the zone of interest, next है फ्रांस की the taste of things, next है स्पेन की society of the snow, next है जापान की परफेक्ट डेज, फिनलैंड की फॉलन लीव्स, नेक्स्ट है भूटान की the monk and the gun, next है जर्मनी की the teachers lounge, next है मेक्सिको की टोटम, नेक्स्ट है जर्मनी की the promise land, next है साउथ कोरिया की कॉन्क्रीट यूटोपिया, नेक्स्ट है पोलैंड की the peasants, next है टर्की की अबाउट ड्राई ग्रासेस, नेक्स्ट है तुनिजिया की the four daughters, next है यूक्रेन की twenty days in Mariupol. Last दो डॉक्यूमेंट्रीज है तो वो इसको इंटरनेशनल फिल्म में कंपटीशन नहीं देगी। जैसे कि आप देख सकते हैं इन टोटल इलेवन फिल्म्स है एक्सक्लूडिंग टू डॉक्यूमेंट्रीज दो हज़ार अठारह मूवी से आगे है नॉमिनेट होने के लिए, और सिर्फ पांच फिल्में ही नॉमिनेट हो सकती है और ये फिल्म के अलावा और भी कोई सरप्राइज एंट्री मार सकता है। उसके बाद एक इंडियन डॉक्यूमेंट्री जो कि अपनी ऑस्कर मार्केटिंग बिल्कुल सही से कर रही है, बस थोड़ा और स्टेप अप करने की जरूरत है, वो है अगेंस्ट the Tide. ये भी नॉमिनेट हो सकती है। और सबसे पहले इन्होंने क्या सही किया है अपने मार्केटिंग में ये मैं बता देता हूँ। तो ये डॉक्यूमेंट्री कई सारे फिल्म फेस्टिवल्स में जाके जीत के भी आई है और वहां की टॉप डॉक्यूमेंट्रीज के अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट भी हुई है। ये हर जगह अपनी स्क्रीनिंग्स कर रहे हैं अराउंड the world जहां पर भी इनको पॉसिबल है, और ये अपना बस क्रिएट कर रही है स्लोली स्लोली। और ये डॉक्यूमेंट्री कुछ critics awards and documentary awards के लिए भी नॉमिनेट हुई है, जो कि काफी सही स्टेप है अपने ऑस्कर जर्नी के लिए। और ये आराम से शॉर्ट लिस्ट में आ जाएगी, लेकिन नॉमिनेट होने के लिए इसके पास टफ कॉम्पिटिशन है। और अगेंस्ट the Tide की टीम को जल्दी से ही एक स्ट्रीमिंग सर्विस के साथ पार्टनर करना होगा, नहीं तो अपने स्क्रीनिंग्स इंक्रीज करने होंगे और बाकी कंट्रीज में, क्योंकि बाकी की जो डॉक्यूमेंट्रीज है वो पूरे साल एक स्ट्रॉन्ग बस के साथ चल रही है और वो हर एक critics awards and film festival awards etcetera etcetera जीत भी रही है और नॉमिनेट भी हो रही है। और ऊपर से उन डॉक्यूमेंट्रीज को फॉरेन ऑडियंसेस एंड क्रिटिक्स ने ज्यादा देखा हुआ है compare to Against the Tide. और जो बाकी की डॉक्यूमेंट्रीज है उनके टॉपिक्स करंट सिचुएशंस यानी कि war, political issues, social issues and personal issues पे बेस्ड है। अगेंस्ट the Tide एक परफेक्ट मिक्सचर है सोशल एंड पर्सनल इश्यूज का। तो इसके कंपटीशन में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्रीज है चलिए जानते हैं। सबसे पहले है Four Daughters, Twenty Days in Mariupol, American Symphony, Beyond Utopia, The Eternal Memory, The Deepest Breath, Kokomo City, Little Richard, I Am Everything, Still a Michael J Fox Movie, Minas Palares Les Torgos, The Mission, Apolina Apolina, Going to Mars, The Nikki Giovanni Project, The Mother of All Lies. Fourteen documentaries है इसके सामने जो कि नॉमिनेट हो सकते हैं oscars के लिए। लेकिन अगेंस्ट the Tide ने अभी तक अपना गेम अच्छे से खेला है, लेकिन इसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाना होगा शॉर्टलिस्ट अनाउंस होने के बाद। और ये डॉक्यूमेंट्रीज के अलावा भी और कोई भी सरप्राइज एंट्री मार सकता है और इसकी टीम को और क्रिटिक्स और जो oscars के बारे में बात करते हैं उनको अपनी फिल्म ज्यादा दिखानी होगी, क्योंकि वोटर्स के बाद यही लोग हैं जो कि आपकी डॉक्यूमेंट्री के बारे में बात करेंगे। और please contact Guneet Monga for advice on Oscar marketing. और भी कुछ दो या तीन short documentaries and short films है इंडिया से जो कि oscars के शॉर्ट लिस्ट में आ सकती है, उनके बारे में बात करेंगे जब शॉर्ट लिस्ट अनाउंस हो जाएगी। तो आपको क्या लगता है two thousand eighteen movie and Against the Tide short list में आएगी और उनको क्या करना होगा ऑस्कर जीतने के लिए, हमें कमेंट्स में लिख के जरूर बताएगा। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और लोगों के साथ, और यहाँ पे आप और वीडियोस भी देख सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। So thank you for watching, see you again in the next video. Till then bye bye, see you, take care.